ओम श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। एक भक्त ने प्रश्न किया है कि महाराज जी, आपके यथार्थ गीता में लहसुन प्याज के बारे में लिखा हुआ है कि लहसुन प्याज न तामसी है, न राजसी है, न सात्विकी है। ये लहसुन प्याज खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए? बल्कि गुणों को बताया गया कि तामसी गुण क्या है, राजसी गुण क्या है, सात्विकी गुण क्या है। लेकिन बहुत से लोग लहसुन प्याज को तामसी भोजन मानते हैं और इसको नहीं खाते हैं। इस पर आपका क्या विचार है? देखिए, भगवान श्री कृष्ण ने गीता को मानवता के परिप्रेक्ष्य में मानवता को दृष्टिगोचर करते हुए, अपनी दृष्टि में रखते हुए पूरे मानव जाति के लिए उपदेशित किया है। इसलिए पूरी सृष्टि में मानव के जो आहार हैं वो देश काल परिस्थिति के अनुसार बदले हुए हैं। कहीं मौसम बहुत शीत का है तो वहाँ लोग बहुत गर्म भोजन करते हैं, कहीं मौसम गर्मी का है तो वहाँ लोग ठंडा भोजन करते हैं, कहीं पर शाकाहारी भोजन नहीं मिलता तो वहाँ पर लोग मांसाहारी इत्यादि भोजन करते हैं, कहीं पर शाकाहारी भोजन की बहुत ज़्यादा उपलब्धता है इसलिए वहाँ के लोग शाकाहारी होते हैं। ये देश काल परिस्थिति के अनुसार ये भोजन इत्यादि बदलते जाते हैं, इससे धर्म से कोई संबंध नहीं। जहाँ के लोग अधिक मांस इत्यादि का सेवन करते हैं वो लोग भी पूजा पाठ करते हैं, वो लोग भी अपने भगवान को रिझाते हैं और वही चीज़ भगवान को भोग भी लगाते हैं। तो अब उसी को धर्म अधर्म मान लेना ये व्यापकता में कहीं न कहीं से अपनी सोच को तुच्छ करना है। अब जम्मू कश्मीर वगैरह में जो भी माइनस डिग्री टेम्परेचर पर सैनिक वगैरह रहते हैं, चाहे लद्दाख वगैरह में, लेह लद्दाख, वहाँ पर सब लोग, चाहे वह पंडित जी होंगे सेना में तो भी, चाहे कोई भी जात होंगे, सब लोग मांस इत्यादि लहसुन प्याज का सेवन करते हैं। जम्मू कश्मीर में जहाँ ठंडा प्रदेश है, चाहे जिस जगह ठंडा राज्य है, वहाँ सब लोग खाते हैं गर्म पदार्थ ताकि शरीर गर्म रहे। तो अब इसी को धर्म अधर्म की परिभाषा से हम लोगों ने जोड़ दिया कि लहसुन प्याज जो नहीं खाता है वह धार्मिक है और जो लहसुन प्याज खाता है वह अधार्मिक है, वह तामसी है। जो कि ये तमोगुण, रजोगुण, सतोगुण एक मनुष्य का स्वभाव है, एक वृत्ति है। धीरे धीरे व्यक्ति भजन करने लगता है तो तमोगुण से हट करके रजोगुण में प्रवेश करता है, फिर भक्ति बढ़ाते बढ़ाते फिर रजोगुण से वह सतोगुण में पहुंच जाता है। तो बहुत लोग कथा व्यास लोग या कहेंगे कि बाप रे बाप लहसुन प्याज खाता है, तो जो समशीतोष्ण जलवायु में रहने वाले लोग हैं, इनके लिए अत्यधिक लहसुन प्याज साधना में वर्जित किया गया है। पूज्य गुरुदेव भगवान ने भी यथार्थ गीता में इसका समर्थन नहीं किया है, बल्कि कहा है कि न यह तामसी है, न यह राजसी है, न यह सात्विकी है। भोजन न तामसी होता है, न राजसी होता है, न सात्विकी होता है। आपका विचार तामसी, राजसी या सात्विकी होता है। तो महाराज श्री ने यह बताया है और बताया कि साधक को कम मात्रा में इसका अगर वह सेवन करता है तो कोई दोष नहीं है, क्योंकि इससे कोई मतलब साधना से उसके ऊपर नहीं पड़ता। हाँ, ज़्यादा मात्रा में कोई भी चीज़, आप घी ही खा लो, बहुत ज़्यादा ठंडा ही चीज़ खा लो, बहुत ज़्यादा आदि ही खा लो, मरचा ही खा लो तो नुकसान करेगा। अति का भला न बोलना, अति का भला न धूप, अति का भला न बरसना, अति का भला न चूप। तो इसलिए ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करने के लिए महापुरुषों ने सदैव मना किया है। और लहसुन प्याज तो एक औषधि है, आयुर्वेद में इसे औषधि कहा गया।
किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास आप जाइए, जो आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं, तो आपको वो सलाह देंगे कि आप थोड़ा प्याज और लहसुन का सेवन कीजिए। लहसुन से कोलेस्ट्रॉल घटता है, किसी भी तरह का कोलेस्ट्रॉल हो वो लिपिड प्रोफाइल में वो घटेगा। और प्याज से डब्ल्यू बी सी श्वेत रक्त और दिमाग में शांति, शीतलता, क्योंकि आप देखते हैं लूक जब लग जाता है तो प्याज का लेप भारतीय प्राचीन परंपरा में लगाई जाती है। तो ये एक तरह से यह औषधि है। तो इससे बस लहसुन प्याज को छोड़ देना ही धर्म है। तो तमाम जीव जंतु लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, तो क्या वो लोग धार्मिक हो गए? तब तो उन लोगों को भगवान सबसे पहले मिल जाएगी। कबीर साहब ने कहा कि गंगा के नहैले कवन नर तरले, मछली न तरल जेकर जलवे बीच घर बा। अब मुड़वा के मुड़ैले कवन नर नर तरल, अब भेड़िया न तरल जेकर रोज सरासर बा। और लहसुन प्याज छोड़ले से कवन नर तरल, और पशुआ न तरल जे लहसुन प्याज छोड़ले रोज बा। तो <clears throat> इसलिए यह एक रूढ़ी है और इस रूढ़ी को लोगों ने बस धर्म का स्थान दे दिया और कह दिया कि हम लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो हम धार्मिक हो गए। अब एक धार्मिक व्यक्ति थे, इधर मिथिलांचल में जाइएगा तो सबके घर, चाहे वो कोई जात हो, पंडित जी हो, कोई जात हो, लगभग लगभग सबके घर मांस इत्यादि का सेवन होता है। आप उत्तरी बिहार में चले जाओ, पंचानवे नब्बे परसेंट लोगों के यहाँ, तो वो लोग कहेंगे कि <clears throat> हम लहसुन प्याज नहीं खाते हैं और मांस इत्यादि का सेवन करते हैं वो लोग। अब अंडा एक तलवा रहे थे, पंडित जी बोले हम लहसुन प्याज नहीं खाते, हमारे अंडा में लहसुन प्याज मत डालना। तो उसी को धर्म समझ लिए कि हम धार्मिक हो गए। तो धर्म से उसका कोई संबंध नहीं, यह गर्म होता है, उत्तेजक होता है। इसलिए साधकों को प्रायः महापुरुषों ने सलाह दिया कि इसका सेवन कम मात्रा में औषधि रूप में किया जा सकता है। ज़्यादा गरम मसाला भी अगर आप खाते हैं, ज़्यादा घी भी खाते हैं, ज़्यादा दूध भी खाते हैं, तो वह साधक के अंदर तामसी विचार को उत्पन्न करेगा।
और अब घी भी अगर आप ज़्यादा खा लिए तो आपके अंदर तामसी विचार आएगा, तो इसका मतलब क्या, घी तमोगुणी हो गया, तब तो घी नहीं खाना चाहिए। अगर आप ज़्यादा गरम मसाला भी आप खा लिए तो कोई भी भोजन अगर आपके अंदर उत्तेजना पैदा करता है, ज़्यादा मात्रा में उत्तेजित विचार पैदा करता है, तो आपके लिए तामसी भोजन हो गया। इसलिए भोजन आप किसी भी तरह का करते हैं तो उससे विचार आपका तामसी, राजसी, सात्विकी होता है। इसलिए भगवान ने कहा कि उच्छिष्ट बासी कई दिनों का भोजन तामसी है, अत्यधिक कड़वा, खट्टा, नमकीन, यथार्थ गीता में पूज्य गुरुदेव भगवान ने लिखा है, राजसी है, रसयुक्त चिकना पदार्थ सात्विकी है। इसलिए साधक लोग जो होता है आयुवर्धक रसयुक्त चिकना पदार्थ जिससे उसके साधना में सहायक हो वो लेता है। अब एक जगह एक पंडित जी थे, लहसुन प्याज एकदम नहीं खाते थे। बाबू साहब के बारात चले गए। वहाँ जब गए तो खूब एकदम मसालेदार मुर्गा बना हुआ था, क्योंकि राजपूत लोग के बारात में तो बनता है मांस मछली इत्यादि सब। तो चल रहा था पंगत में, वो भी क्यों ठाकुर बाभन इत्यादि सब आपस में दोस्त ही होते हैं, तो वो भी बैठे हुए थे पंगते में। तो चंदन टिक्का जनेऊ वनेऊ धोती कुर्ता पहने थे, तो जो परसने वाला था वो सोचा भाई पंडित जी हैं तो खाते नहीं होंगे, तो सबको दिया, उनकी थाली में नहीं दिया, आगे बढ़ रहा था। तो पंडित जी ने कहा अरे क्या है उसमें? तो उसने कहा अरे सरकार आपके लिए नहीं है, ये ठकुरई भोजन है, राजपूतई भोजन आपके लिए नहीं है। बोले है क्या? बोले मुर्गा है, चिकन है। तो बोले अच्छा तो चिकन में दोष है ना, रसा में कोई दोष नहीं, उसमें से रसा निकाल करके दे दो और वो बोटी मत देना। तो कलछुल ऐसे बराबर आने लगा, कलछुल डालने लगा, जैसे पनीर कैसे निकाल निकाल के लोग कलछुल में से अलग देते हैं वैसे निकालने लगा। तो एक आध बोटी भी कलछुलिया में चल जाए। तो पंडित जी कह रहे क्यों देरी कर रहे हो? बोले अरे बोटी भी चला रहा है। तो बोले छोड़, अपने से आ रहा है तो उसको भी आ जाने दो। तो इसलिए इससे धर्म से कोई संबंध नहीं है। जो छोड़ना चाहिए वो हम लोग छोड़ते नहीं हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, राग, द्वेष। तो साधक के लिए मांस, मछली इत्यादि, दारू, ताड़ी, इसका सेवन वर्जित है। नारी को माता के दृष्टिकोण से एक साधक को सदैव देखना चाहिए। उत्तेजित भोजन को कम मात्रा में करना चाहिए। पूज्य गुरुदेव भगवान ने यथार्थ गीता में ऐसा लिखा है। तो ये सब चीज़ कुछ लोग नहीं पढ़ते हैं। कुछ लोग यथार्थ गीता इसीलिए पढ़ते हैं कि इसमें डिमेरिट क्या है, इसको निकाला जाए। तो अब डिमेरिट निकाल के प्रश्न करने लगेंगे। ठीक है, प्रश्न करना स्वाभाविक है। परिप्रश्नेन सेवया, गीता में भगवान ने कहा है अर्जुन से कि अर्जुन, प्रश्न और सेवा से साधक को साधना में पार लगता है, लेकिन प्रश्न साधनात्मक होना चाहिए। लेकिन समाज में आज ऐसी व्यापकता है, ऐसी रूढ़ी है कि कुछ लोग बस लहसुन प्याज को छोड़ देना ही धर्म मानते हैं और अब अपने को बहुत बड़ा धार्मिक तथा महापुरुष मानने लगते हैं। जितने भी महापुरुष हुए धरती पर, किसी भी महापुरुष का पूर्णतया मत इसमें स्पष्ट मत ये नहीं है कि लहसुन प्याज तामसी है या यह है वा या वह है। सब महापुरुषों ने इसको उत्तेजक और गर्म पदार्थ माना है, इसलिए साधकों के लिए वर्जित किया है, कम मात्रा में इसके सेवन की सलाह दी है। और विचार तामसी राजसी सात्विकी होता है, इसलिए अपने विचारों को निरंतर इष्ट के प्रति लगाए रखना चाहिए, जिससे विचार में उत्तेजना न पैदा हो। इसलिए महापुरुषों ने कहा कि साधक को अपने मन को नाम रूप लीला धाम में निरंतर लगाए रखना चाहिए। नाम से मन हटा तो रूप में, रूप से <clears throat> मन हटा तो लीला में, लीला से मन हटा तो धाम में। तो विचार में न तमोगुण आएगा, धीरे धीरे रजोगुण आएगा और, और धीरे धीरे सतोगुणी हो जाएगा। फिर एक ऐसी अवस्था आएगी कि भगवान ने कहा कि त्रैगुण्या विषया वेदा भवार्जुन, अर्जुन तीनों गुण से ऊपर उठ और मेरा भजन कर।
ये रजोगुण, तमोगुण, सतोगुण किसी न किसी गुण में ही फंसाएंगे और फिर से प्रकृति का चक्कर काटना पड़ेगा। इसलिए इन तीनों गुण से ऊपर उठ और मेरा भजन कर। तो मात्र यथार्थ गीता में जो लहसुन प्याज का जिक्र आया है पूज्य गुरुदेव भगवान ने, तो बस यही बताया है कि भाई ये मानवता का ग्रंथ है गीता, उसकी टीका है यथार्थ गीता। भगवान श्री कृष्ण के जो यथार्थ विचार थे वो इसमें दर्शाया गया है। इसलिए पूरे मानव जाति को इंगित करते हुए ये शास्त्र लिखा गया है। भगवान कृष्ण के द्वारा अर्जुन को उपदेशित किया गया है। इसलिए मानव अलग अलग मौसम में अलग अलग देश काल परिस्थिति में रहता है, वहाँ अलग अलग भोजन अलग अलग व्यवस्था उसे मिलती है। इसलिए कहीं पर वही भोजन प्रसाद हो जाता है तो कहीं पर वही भोजन अमानुषी हो जाता है। इसलिए देश काल परिस्थिति में हम लोग जिस क्लाइमेट में रहते हैं वह क्लाइमेट है समशीतोष्ण। इसलिए या इस क्लाइमेट के लिए ज़्यादा लहसुन प्याज, ज़्यादा गरम मसाला, ज़्यादा घी इत्यादि तेल का ज़्यादा सेवन ये शरीर के लिए हानिकारक है, उत्तेजक है। इसलिए कम मात्रा में इसका सेवन करते हुए साधना में लगे रहना चाहिए, जिससे आपके विचार उत्तम हों। विचार उत्तम होंगे तो आपके व्यवहार उत्तम होंगे, और व्यवहार उत्तम होंगे तो आपके संस्कार उत्तम होंगे, और संस्कार उत्तम होंगे तो आपके कर्म भी उत्तम होंगे। इसलिए आप सिर्फ लहसुन प्याज छोड़ करके बाकी मांस मदरी मदिरा दारू ताड़ी ये सब खाइए पीजिए और कहिए कि हम बहुत बड़का धर्मात्मा हो गए, तो ऐसा नहीं। आपको बुराइयों को छोड़ना है, अच्छाइयों को अपनाना है, तब आप धर्मात्मा होंगे। और गीता पढ़िए और ओम का जाप करिए, धीरे धीरे भगवान ही आपको बताएंगे अंदर से क्या राजसी है, क्या तामसी है, क्या सात्विकी है और इससे ऊपर कैसे उठा जाएगा। बोलिए श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय।